बीजेपी रास्ट्रो व्योहर आला इंचार जो तारुन चुग आद्वर्यम लो तीन मार मालना बीजेपी लो चीरारू इस अंदर बंगा तारुन चुग माटलर तुनारू लाइव जोदा अगर देश के अंदर जागरिती लानी हो तो कलम उठाइए ये पुरानी कहावत है अरुनों ने तेलंगाना के अंदर टी एरस की केसियर नित्रित्व की जो सरकार है उनकी लूट खसूट वन्शवाद ब्रश्टाचार परिवारवाद उसके खिलाफ कलम उठाई और कलम उठाई और उस कलम उस पत्रिकारता उस अवाज के साथ तेलंगाना के लाखों लोग जुड़ गए जैसे लोग सुबह निउस्पेपर का इंतजार करते हैं फर्स्ट निउस का मीडिया में इंतजार करते हैं आजकल तो फ्लैश निउस का इंतजार रहता है वैसे ही तेलंगाना की युवा जन्ता तीन मार मलाना की निउस का इंतजार करते हैं वो कब लाइव होगा क्या विशे लेगा और फिर छात्र विद्यार्थी आम नव युवक उसको फालो करता है इन्होंने अभी मलसी का चुनाप अजाद लड़ा इंडिमेडिड के इंडिड के नाते लड़ा और आप हरान होंगे कि इनको एक लाख उनिंजा हजार ग्रेजुएशन ग्रेजुएट कॉंसिएंसी में से वोट बिले यानि तेलंगान के एक लाख उन्चास हजार वरंगल खमम नालगोंडा ग्रेजुएट कॉंसिजेंसी के नोजवानों ने पड़े लिखो लोगों ने इनको वोट डाला एक बहुत बड़ी शक्षियत लेकिन इन्हें पत्रकार होने का सच्चे पत्रकार होने का कलम की आवाज उठाने का वह बहुत बड़ी सजा मिली क्योंकि के सियार के ब्रश्टा चार को नंगा करना है तो आपको लाठी भी खानी पड़ेगी आपको जेल भी जाना पड़ेगा आपको पुलिस का उत्पीडन भी करना पड़ेगा सैना पड़ेगा संजे बंडी जी हमारे साथ बैठे हैं इन्हों उनने एक विशाल पैदल यात्रा की शुरुआत किये 200 दिन की पैदल यात्रा आज के युग में जब दुनिया वर्टसेप और मेल पर है ऐसे समय में जब कोई स्कूटर मोटर सैकल पर सबजी लेने जाता है ऐसे समय में जनता के बीच गाउं गाउं जाने के लिए तेलंगान की जनता की अवाज को बुलंद करने के लिए यात्रा निकाली और आप हैरान होंगे क्योंकि धक्षिन की खबर यहां कम छत्ती है इनके उपर कितने हमले हुए कितनी गाडियां जली इनको पुलिस ने कितना पीटा हमारी यात्रा के अंदर चलने वाले हर व्यक्ति को हमारे वहां चारो सांसद हैं चारो सांसद को आप Google पर सर्च करेए चारो के चारो सांसद ईएवन Cabinet मंतरी किशन रेड़ी वहां से आते हैं उनके उपर भी किस तरह हमले होते हैं हमारे अर्बिनouri जी वहां MP है अपने लोक्सवाशेतर के अंदर घूमने जाना है बहन्षा जाना च रहे हैं क्योंकि जन अंदोलन में जनता के मुद्दों को उनने उठाया है हमारे जो विधायक है हर विधायक पर personal cases जा ले जा रहे हैं उन पर police cases registered किये जा रहे हैं आज नवीन कुमार उर्फ तीन मार मलाना का यहां शामिल होने के पीछे आप सब के पास लाने के पीछे एक reason है कि तेलंगाना की सरकार के अत्याचार की अवाज दिल्ली तक पहुंचे तेलंगाना की धर्ती पर हो रहे लोगों पर अत्याचार की अवाज तेलंगाना की जनता के दुख की अवाज तेलं देश के लोगों को पता चले कि एक तरफ शिरी नरेंदर मोदी जी का गरीब हितकारी शासन है एक तरफ नरेंदर मोदी जी का जीरो करफचन वाला शासन है एक तरफ नरेंदर मोदी जी का गरीब के घर पर सोई कैस चुचाले गरीब के घर पर उसको नया मकान देना उसको इं गाफी की तरह तेलंगना के लोकतंतर को धजियां उड़ा रहा है और आप हहरान होंगे कि इनके उपर 38 पुलिस केस डालेगे और पुलिस केस भी ऐसे डालेगे कि पहले पुलिस केस में इनको जमानत मिलती थी अभी यह जमानत पर बाहर नहीं आते थे इन पर दूसरा केस डा नो बार जमानत हुई और जमानत के मिलने से और जेल के बाहर आने से पहले निया केस डाल दिया जाता था ये तीन मार मलाना नमीन कुमार तेलंगाना शासन की अत्याचार की जीती जाकती कहानी कहने के लिए आज आपके पास आए हैं और जन समर्थन इनके पास क्या है वो के इंडिपेंडेंट चुनाव लड़ते हैं तो एक लाख उन्चास अजार फोटीन नाइन तॉजन लोग वो भी ग्रेजुएट इनके साथ खड़े होते हैं यह तेलंगाना का एक चित्र मैंने आपके सामने रखा है और जूठी जूठ की पॉलिटिक्स जूठ की पॉलिटिक्स वहां के सी भाईयों के साथ अत्याचार की पॉलिटिक्स वहां के किसानों के साथ जूठ की पॉलिटिक्स और जंता के टेक्स की पैसा जो जंता के लिए गरीबों के विकास के लिए लगना चाहिए उसकी लूठ की कहानी आप आप सब को तेलंगाना जाकर देखनी चाहिए मैं आप सबसे निवेदन करता हूं कि आप अपना पांच गुरुप के अंदर शिष्ट मंडल बनाए पत्रकारों का हम वहां पर आपको जनता के बीच में लेके जाएंगे वहां जाए जनता के बीच में जाकर देखिए कैसे के स साहिब वेसी जी के साथ मिलकर ये इत्याचार कर रहे हैं और